हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to our channel khana pakana। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्पेशल और बहुत ही टेस्टी और यम्मी, क्रिस्पी और जूसी, वो है चिकन पकोड़ा। आप देख सकते हैं इसका कलर और इसका टेक्सचर कितने यम्मी और परफेक्ट बने हुए ना, बिल्कुल रेस्टोरेंट में मिलता है ना चिकन पकोड़ा, बिल्कुल उस तरीके का। तो चलिए इसे स्टेप बाय स्टेप बनाना स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ में शेयर करिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने बोनलेस चिकन ले लिए हैं। ये पाव किलो के करीब ही चिकन होगा क्योंकि यहाँ पर मैं थोड़ा ही बना रही हूँ। और बोनलेस चिकन के छोटे छोटे पीसेस करके लेना है। यहाँ पर इंस्टेंट पैकेट में यूज़ करने वाली हूँ चिकन टिक्का मसाला का, जो आपके यहाँ पर नियर में जो भी मिल जाए आप वो यूज़ कर सकते हैं। इसमें हाफ नींबू का जूस ऐड कर देना है जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। उसी के साथ में हम यहाँ पर ऐड करेंगे बस एक चौथाई चम्मच के करीब चाट मसाला, जिससे कि इसका जो टेस्ट है ना और बहुत ही चटपटा जैसा आए। बच्चों को इस तरीके की रेसिपीज़ बहुत पसंद आती है। यहाँ पर थोड़ा सा टेस्ट हम बढ़ाने के लिए ऐड करने वाले हैं एवरेस्ट का चिकन 65 मसाला, क्योंकि जो बोनलेस पकोड़े होते हैं उसे चिकन 65 के नाम से भी रेस्टोरेंट में मिलते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक चम्मच के करीब ही यहाँ पर मसाला ऐड करी हूँ चिकन 65 का। उसी के साथ में दो चम्मच यहाँ पर कॉर्नफ्लोर आटा ऐड करेंगे। जो हम टिक्का मसाला का इंस्टेंट पैकेट यूज़ करे हैं वो डालने से इसके अंदर नमक ऐड नहीं करना होता है। और मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हो तो यहाँ पर आप शेज़वान चटनी भी ऐड कर सकते हैं। आधे चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट और ये डालकर इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। पहले हम इसे इस तरीके से सूखा अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद में थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसे अच्छी तरीके से बैटर बना लेना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं एक साथ में पानी नहीं ऐड कर रही हूँ, बस थोड़ा-थोड़ा सा हल्का-हल्का पानी डालते हुए इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब कभी भी आप इस तरीके के अगर पकोड़े बनाते हैं तो अगर बोनलेस चिकन लेते हैं तो बच्चों को खाने में बहुत ही इजी होता है। ये देखिए, और ये मार्केट में चिकन 65 के नाम से मशहूर है। तो आप इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप बनाकर ज़रूर ट्राई करिए और आपके चिकन पकौड़ा कैसा बना मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपने चिकन टिक्का बिरयानी ट्राई करे या नहीं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर नहीं करे तो आपको हमारे चैनल पर चिकन टिक्का बिरयानी की रेसिपी मिल जाएगी, ज़रूर बनाकर ट्राई करिए। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा जो मिक्सचर है वो अच्छी तरीके से रेडी हो गया है। अभी हम इसे ढक कर दो घंटे के लिए रेस्ट पर रखते हैं, उसके बाद में हम इसे फ्राई करेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो घंटे हो चुके हैं, तेल भी अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। यहाँ पर मैं चिकन को जो हमने मैरिनेट करके रखे थे, इसे अच्छी तरीके से स्पून से मिक्स कर लिया और एक एक पीसेस में यहाँ पर तेल में छोड़ रही हूँ। तेल अच्छी तरीके से गर्म होना चाहिए, तभी आप इसमें चिकन के पीसेस को ऐड करिएगा। और यहाँ पर एकदम हाई फ्लेम पर इसे फ्राई नहीं करना है, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही करना है, जिससे कि ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी बने। अगर आप हाई फ्लेम पर इसे बनाते हैं तो ये ऊपर से तो क्रिस्पी बन जाएगा, लेकिन अंदर से इसका गोश्त है वो कच्चा रह जाएगा। इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आप इसे मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें। तो ये देखिए, जब इस तरीके का कलर और इस तरीके का टेक्सचर आ जाए तो तुरंत हम इसे निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं ना इसका कलर और टेक्सचर कितना परफेक्ट आया हुआ है। तो इसी तरीके से हम बाकी सब पकौड़े रेडी कर लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे इंस्टेंट वाले चिकन पकोड़ा, या तो आप इसे चिकन 65 भी बोल सकते हैं। तो रेस्टोरेंट स्टाइल रेडी है। आप देख सकते हैं इसका कलर और इसका टेक्सचर कितना परफेक्ट आया है। तो आप भी इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करिए और आपके चिकन पकोड़ा कैसा बना मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करिए। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि इसी तरीके की अच्छी अच्छी और इजी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you, bye bye.